मेरे प्यारे बच्चों, बहुत सारा प्यार। मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Dr. Baby Sharma आज आपके लिए गुलमोहर कक्षा तीन की हिंदी पाठ्यपुस्तक से पाठ ग्यारह बिन्नी का कोट लेकर आई हूँ। आज हम इस वीडियो में पाठ के अभ्यास एवं प्रश्नों को हल करेंगे। मैंने अपने पाठ को पिछली यूट्यूब वीडियो में पूरी तरह से समझा दिया है, जिसका लिंक मैं अपनी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे, दे, दे रही हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल Dr. Baby Sharma को सब्सक्राइब करें ताकि आप अब मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से पा सकें। पाठ ग्यारह बिन्नी का कोट। अभ्यास, बिन्नी कौन थी? अच्छा बच्चों, तो बताइए बिन्नी कौन थी? हमने पाठ जब पढ़ा था तो हमें पता चला था कि बिन्नी एक बिल्ली थी। इसका सही उत्तर है बिन्नी एक बिल्ली थी। दूसरा प्रश्न हमारे पास है, बिन्नी को किस चीज का शौक था? आपने जब पाठ पढ़ा था तो उसमें आपको पता चला था कि बिन्नी को बहुत ज़्यादा सजने संवरने का शौक था। तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे बिन्नी को सजने संवरने का शौक था। अगला प्रश्न हमारे पास है, सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाए। पहला प्रश्न है, बिन्नी ने दिवाली के बाजार से क्या खरीदा? इसमें हमारे पास तीन ऑप्शन दी है, जैकेट, दूसरी है कुर्ता, तीसरा है कोट। तो बच्चों, बिन्नी ने दिवाली के बाजार से जैकेट तो नहीं खरीदा था क्योंकि वो तो बंटी बंदर ने खरीदा था। कुर्ता भी नहीं खरीदा था, उसने एक लाल रंग का क्या खरीदा था? कोट। इसका सही उत्तर हमारे पास है तीसरा ऑप्शन जो है कोट। इसके आगे हम सही का निशान लगाएंगे। अगला प्रश्न हमारे पास है, बंटी बंदर ने क्या पहनी थी? बंटी बंदर ने क्या पहनी थी? हमारे पास तीन ऑप्शन है, पहला है कोट, दूसरा है जैकेट और तीसरा है कमीज। तो बंटी बंदर ने एक सुंदर सी जैकेट पहनी थी। अगले हमारे पास प्रश्न है, बिन्नी का कोट कैसा था? बिन्नी, इसका सही उत्तर है बिन्नी का कोट लाल रंग का था जिसमें पीतल के चमकीले बटन लगे थे। अगला प्रश्न है, बिन्नी को ताल से किसने निकाला? जब बिन्नी बहुत घमंड के साथ चल रही थी और आगे जाकर वो तालाब में गिर गई तो उसे तालाब से बाहर किसने निकाला था? इसका सही उत्तर है बिन्नी को ताल से बंटी बंदर ने निकाला। Now turn your page.
अगला प्रश्न हमारे पास है, अपने पास किसी वस्तु के होने से घमंड नहीं करना चाहिए, क्यों? अगर हमारे पास कोई वस्तु है तो हमें घमंड नहीं करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए? इसका उत्तर है, अपने पास किसी वस्तु के होने से घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि वस्तुएँ बाजार से खरीदी जा सकती है, विश्वास, प्यार और अपनापन बाजार में नहीं बिकता है। तो बच्चों, हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि यदि हमें किसी का प्यार पाना है, अपनापन पाना है, विश्वास पाना है, तो वो हम किसी के साथ रहकर ही विश्वास पा सकते हैं, प्यार पा सकते हैं, क्योंकि ये चीज़ें हमें बाज़ार में नहीं मिलती है, इसलिए हमें घमंड नहीं करना चाहिए। अगला प्रश्न हमारे पास है, किसने कहा और किससे कहा? पहला है, यह जैकेट तुम पर बहुत खिल रही है। तो बच्चों बताइए, ये शब्द किसने कहे और किससे कहे? ये शब्द अभय भेड़िए ने बंटी बंदर से कहे। दूसरा है हमारे पास, मैं तुम्हें बाजार निकाल लूँगा, सॉरी, मैं तुम्हें बाहर निकाल लूँगा। यह शब्द किसने कहे? जब बिन्नी बिल्ली ताल में गिर गई थी तो यह शब्द बिन्नी बिल्ली से किसने कहे थे? यह शब्द बंटी बंदर ने बिन्नी बिल्ली से कहे थे। अगला प्रश्न है हमारे पास, कपड़े हमारा आत्मविश्वास बढ़ाते हैं। पाठ के अंत में यह शब्द कहे बंटी बंदर ने कहे थे, जब उसने बिन्नी बिल्ली को समझाया था कि हमें घमंड नहीं करना चाहिए क्योंकि कपड़े हमारा आत्मविश्वास बढ़ाते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। हमें अच्छे कपड़ों कपड़े पहनने के पश्चात घमंडी नहीं बनना चाहिए। सब लोगों से, जितने भी उसके पास जानवर थे, उन सबसे कहा था। तो इसका सही उत्तर है बंटी बंदर ने सबसे कहा। आगे है भाषा ज्ञान। उदाहरण के अनुसार शब्द लिखिए। आप हमारे पास यहाँ उदाहरण दिए गए हैं। क है आधा नौ य। आपको आधा नौ और य के साथ एक शब्द दिया गया है, जैसे धन्यवाद। हमें इससे मिलते जुलते अन्य शब्द ढूँढने हैं, जैसे आधा नौ य, हमारे पास अगला शब्द हुआ अन्य। अब दूसरा बना कन्या। ख भाग है आधा तो म, जैसे आत्म आत्म। इसके साथ मिलता जुलता शब्द हमारे पास आधा तो म वाले शब्द हमें ढूँढने हैं, तो हमारे पास शब्द बनता है परमात्मा, आत्मविश्वास, क्योंकि इन दोनों शब्दों में आधा तो और म लगा हुआ है। ग भाग है हमारा आधा सौ तो, इसका शब्द हमें दिया गया है नमस्ते। ऐसे हमें दो अन्य शब्द बनाने हैं, जैसे रास्ते, परास्त, इसमें भी दोनों ही आधा सौ और तो लगे हुए हैं।
आगे है हमारे पास आधा श व, इसमें शब्द दिया है विश्वास। आपको आधा श और व से मिलता हुआ एक शब्द बनाना है, जैसे अश्व, अ आधा श व अश्व, विश्व, व में छोटी ई आधा श व विश्व। अश्व घोड़े को कहा जाता है और विश्व संसार को कहा जाता है। तो हमारे पास आधा श और व से दो शब्द बने, अश्व और विश्व। अगला प्रश्न हमारे पास है, छोटी ई की मात्रा अथवा बड़ी ई की मात्रा लगाकर शब्द लिखिए। अभी डिक्टेशन वर्ड है, हमने देखना है कि कहाँ पर हमारी छोटी ई की मात्रा लगेगी और कहाँ हमारी बड़ी ई की मात्रा लगेगी। हमारा पहला शब्द है ब में छोटी ई आधा नौ पूरा नौ। अब ये हमारा शब्द क्या है? बिन्नी। बिन्नी जब हम आवाज़ दे रहे हैं तो कैसी आवाज़ आ रही है? इसमें बड़ी ई की आवाज़ आ रही है, तो हमारा शब्द में बड़ी ई लगेगी। ब में छोटी ई आधा नौ पूरा नौ बड़ी ई बिन्नी। दूसरा है द व आ ल। अब देखो बच्चों, ऐसा कोई भी शब्द नहीं होता है, इसमें हमारी दोनों ही मात्राएं लगेगी। ये हमारा शब्द क्या है? दिवाली। द में छोटी ई व आ ल में बड़ी ई दिवाली। अगला शब्द हमारे पास है ब में छोटी ई आधा ल पूरा ल बिल। बिल इस तरह से कोई शब्द नहीं है, तो यह है हमारे पास बिल्ली। बिल्ली जब हम उच्चारण कर रहे हैं तो हमारे उच्चारण में हमें पता चल रहा है कि इसमें बड़ी ई की मात्रा आ रही है। बिल्ली, ब में छोटी ई आधा ल पूरा ल, कौन सी मात्रा आई? बड़ी ई, बिल्ली। अगला शब्द हमारे पास है गरगट। गरगट ऐसा कोई शब्द नहीं होता है हिंदी में, तो इससे हम क्या पढ़ेंगे? हमारा जब आगे शब्द बनेगा मात्राएं जोड़ के, तो ये है गिरगिट। गौ में छोटी ई र, गौ में छोटी ई ट, गिरगिट। पांचवा शब्द हमारे पास है स र द सरद। यह असली में यह शब्द क्या है? सर्दी। द में बड़ी ई, स र द बड़ी ई। अगला शब्द है हमारे पास आत्मविश्वास। विश्वास नहीं होता है, आत्मविश्वास होता है। व में कौन सी ई लगी? छोटी ई। आत्म, व में छोटी ई आधा श व आ स, आत्मविश्वास। आगे हमारे पास अगला प्रश्न है दूसरे वाले पेज में, अनेक शब्द लिखिए। हमारे पास शब्द दिए गए हैं, हमने उनके बहुवचन शब्द लिखने हैं। जैसे कपड़ा, कपड़ा का बहुवचन शब्द होता है कपड़े। बिल्ली, बिल्लियाँ। तमाशा, तमाशे। हमने यहाँ बहुवचन शब्द बनाने हैं। रास्ता, रास्ता का बहुवचन क्या होता है? रास्ते। चूहा, एक चूहे को चूहा कहेंगे, जब बहुत सारे चूहे हो गए तो हम क्या कहेंगे? चूहे।
मौका, मौके। इस तरह से हमें एक शब्द दिया है और हमने उसके बहुवचन बनाने हैं। और अगला है हमारे पास पाठ के आधार पर उचित शब्द छांट कर लिखिए। हमारे पास यहाँ चार शब्द दिए हैं, चमकीले, नई, नया और ठंडी। अब हमारे पास इन शब्दों को जो हमने पाठ में पढ़े हैं उसके साथ जोड़ना है। जैसे डैश कोट, कैसा कोट था बिन्नी का? नया। क्या आया इसमें? नया। दूसरा है डैश बटन, उस कोट पर कैसे बटन लगे हुए थे? चमकीले। हमने यहीं से छांट कर लिखना है, ऊपर हमारे पास ब्रैकेट्स में शब्द दिए गए हैं, वहीं से छांटने हैं। चमकीले बटन। डैश हवा, अब हवा कैसी होती है? नई, चमकीली या नया तो नहीं होती है, हवा ठंडी होती है। तो हमें यहाँ क्या है, क्या शब्द बनेगा? ठंडी हवा। आगे हमारे पास अब एक लास्ट शब्द बच गया है, डैश जैकेट। कैसी जैकेट थी? नई जैकेट। तो बच्चों, अब हमारे पास अंतिम जो प्रश्न है वह है स्कूल यूनिफॉर्म में रंग भरिए। यहाँ पर आपने अपने जो जहाँ आप पढ़ रहे हैं, अपने स्कूल की जो आपकी स्कूल ड्रेस है, स्कूल यूनिफॉर्म है, पोशाक है, उसमें जो जो कलर लगे हैं, जैसे जैसे रंग है, अपने रंगों से, अपने रंग की पेंसिल से आपने इसमें रंग भरने हैं और यह आपकी स्कूल ड्रेस रंग भर के तैयार हो जाएगी। धन्यवाद।